बद्यप्रदेश की जनता के लिए राहत भरी खबर है कि अपने शेत्र की समस्याओं और मांगों को लेकर अब लोग सीधे विधान सबा में याचिका लगा सकते हैं आम जनता को ये बहतर सुविधा विधान सबा अध्यक्ष ग्रीश गौतम के द्वारा पिछले दिनों लाए गए बिल के जरिये मिलेगी ये बिल आम जनता के लिए अपने शेत्र में उपेक्षित विकासकार्य अठके बड़े सारवजनिक काम या बहु प्रतिक्षित मांगो की निराकरण के लिए उम्मीद जगाने वाला साबित हो सकता है मध्यप्रदेश विधान सबा अध्यक्ष ग्रीश गौतम के द्वारा लाए गए जन्हित कारी इस बिल को लेकर अभी बहुत कुछ सपष्ट होना बाकी है लेकिन जानकारी के अंदुसार विधान सबा सत्र स पहले लोक साशन से समंद्धित समस्या अठके पड़े कामों और मांगों को लेकर ओन-लाइन शिकायत के प्रश्मंत्री राम किशोर कानवरे ने बिल को स्वागतियों के बताया है इंपर लेक्षण पूबी यहाची का बाना जा सकता है और उसको भी धांसमान प्रसूम करने के बाद उसमें परीशनिया विचार करेगी और यही शम्रेश्ड थो सब्सें कि अधियों में जिनाएं देखे घरेखे देमोकरसी मजबूतोत जाएे हैं विधान सभा के कॉंग्रस विधायक संजय उईके ने भी आम जंता को राहत देने वाली इस नई विवस्था के सरहाना की है विधान सभा शेत्रों में बहुत सी ऐसी बड़ी और बहु प्रतिक्षित मांगे होती हैं जो आज भी निराकरण या विकास की बाट जो हो रही है बिजली पानी सिचाई सड़क परियतन विकास जैसे कई मूलभूत समस्याइं हैं जो शेत्रिय जिम्यदारों के अंदेखी के चलते उपेक्षित हैं ऐसी समस्याओं को अब जनता भी आवेदन के जरीए विधान सवा में पहुँचा सकेगी जिससे यकीनन विधायक मंत्रियों के जिम्यदारी और जवाब देही आम लोगों के लिए और भी बढ़ जाएगी अब देखना होगा कि आगे ये बिल आम जनता के लिए राहत देने वाला साबित होता है ये सियासत में सिगूफा ही बनकर रह जाता है पंजाब किस्टी टीवी के लिए बालागार से हरेश लिलहारे की रिपोर्ट